हाय एवरीवन, काफ़ी स्टूडेंट्स का फीस को लेके कंफ्यूजन था कि सर हमें लग रहा है कि नौ सौ रुपये होना चाहिए बट वहाँ पे बारह सौ रुपये दिखा रहा है। एक स्टूडेंट कह रहा था कि सर पंद्रह सौ होना चाहिए पाँच सब्जेक्ट का, इक्कीस सौ क्यों दिखा रहा है। तो जितने भी फीस रिलेटेड डाउट्स हैं आज के इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूँगा विद लाइव कैलकुलेशन। ठीक है, तो इतने अच्छे से मैं आपको सारा चीज़ बता दूँगा कि कुछ भी और कंफ्यूजन नहीं आएगा फीस को लेके जितने भी कंफ्यूजन है। So let's go to the screen. यहाँ पे मैं आपको पहले कमेंट्स दिखाता हूँ। एक कमेंट्स, अ, यहाँ पे आया था, सर जी मैंने पीसीएम में इम्प्रूवमेंट फॉर्म भरा। ठीक है, इम्प्रूवमेंट फॉर्म भरो, कंपार्टमेंट फॉर्म भरो, सभी के लिए प्राइस सेम है, ये चीज़ याद रखो। Compartment failure, it all depends on the subject, कौन सा सब्जेक्ट चूज कर रहे हो और उसमें प्रैक्टिकल है या नहीं है। अ, नौ सौ होना था लेकिन मेरा बारह सौ हुआ। नौ सौ क्योंकि ये थ्री सब्जेक्ट्स का सोच रहे हैं, थ्री सब्जेक्ट्स का, बट इसका बारह सौ कैसे हुआ वो कैलकुलेशन मैं आपको बताऊँगा, आ, क्यों दिख रहा है। फिर और एक स्टूडेंट का आया, ये मेरे रिसेंट, अ, ये दोनों वीडियोस में आया है, सर मैं, मेरे फेलियर्स में लगा रहा, अ, फेलियर्स में लगा रहा हूँ ऑल फाइव सब्जेक्ट, पंद्रह सौ होना था लेकिन मेरा, अ, इक्कीस सौ आ रहा है, कैसे? तो ये कैलकुलेशन समझाने के लिए मैं आपको सीबीएसई का जो ऑफिशियल सर्कुलर है वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे फॉर फाइव सब्जेक्ट फिफ्टीन हंड्रेड बता रहा है, बट ये जो प्रैक्टिकल के लिए एक्स्ट्रा है ना, ये आप भूल जा रहे हो। ये प्रैक्टिकल के लिए एक्स्ट्रा लिया जाता है। आ, ये देखो प्रैक्टिकल फीस, प्रैक्टिकल या प्रोजेक्ट वर्क सब्जेक्ट। तो प्रोजेक्ट वर्क सब्जेक्ट में क्या-क्या होता है, मतलब प्रैक्टिकल जिसमें होता है फिजिक्स होता है, केमिस्ट्री होता है, बायोलॉजी होता है, ये सारे प्रैक्टिकल वाले हैं। आप प्रैक्टिकल को भूल जा रहे हो इसीलिए आप उसको ऐड नहीं कर रहे हो। अगर उसको ऐड करके हम देखेंगे, फॉर एग्जाम्पल आप अगर पीसीएम लेते हो, ठीक है, तीन सब्जेक्ट का ही आप लिए, तो आप सोच रहे हो कि नाइन हंड्रेड होना चाहिए। कैसे कैलकुलेशन कर रहे हो वो कैलकुलेशन मैं आपको बताता हूँ। सपोज you are thinking कि एक सब्जेक्ट का तीन सौ है, इंटू थ्री करोगे तो कितना होना चाहिए, नाइन हंड्रेड आपका कैलकुलेशन आ रहा है। बट एक्चुअल में कैसा कैलकुलेशन है, थ्री हंड्रेड प्लस वन फिफ्टी एक सब्जेक्ट का, तो थ्री हंड्रेड प्लस वन फिफ्टी कितना हो रहा है, इट इज फोर फिफ्टी। अब फोर फिफ्टी में तीन सब्जेक्ट्स आप करो तो four fifty into three, how much it is coming, thirteen fifty. अब वो स्टूडेंट का नाइन हंड्रेड था, बारह सौ कैसे आ रहा है वो कैलकुलेशन करके दिखाता हूँ। अगर उसका फिजिक्स है, ओके, तो फिजिक्स कितना लगेगा, फोर फिफ्टी लगेगा क्योंकि ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। और केमिस्ट्री कितना लगेगा, केमिस्ट्री लगेगा four fifty, three hundred plus one fifty, four fifty. But अगर वो मैथ्स ले रहा है तो मैथ्स का कितना लगेगा, ओनली थ्री हंड्रेड, because maths में कोई प्रैक्टिकल नहीं है। अगर इन तीनों को हम ऐड करेंगे ये कितना होगा, फोर फिफ्टी।
plus four fifty plus three hundred, how much is the total? ये प्लस था ना, बारह सौ। So this is the calculation, बारह सौ आएगा हमारा फाइनल रिजल्ट। समझ में आ गया कैसे नाइन हंड्रेड उसको लग रहा था बट एक्चुअल में वो फीस बारह सौ था, करेक्ट। अब आ, और एक स्टूडेंट जो था उसका हम कैलकुलेशन देखते हैं, वो क्या कह रहा था कि सर पंद्रह सौ होना था, इक्कीस सौ आ रहा है। इक्कीस सौ भी मैं आपको करके बताता हूँ डिपेंडिंग ऑन द सब्जेक्ट, क्योंकि आपने बस फाइव सब्जेक्ट लिखा है बट क्या क्या सब्जेक्ट है वो आपने नहीं लिखा है। तो एज्यूमिंग द सब्जेक्ट मैं वो कैलकुलेशन करके आपको बताता हूँ। सपोज फिजिक्स में आपका फोर फिफ्टी और केमिस्ट्री में फोर फिफ्टी, आप बायोलॉजी भी लिए हो सपोज उसका भी फोर फिफ्टी, मैथमेटिक्स का थ्री हंड्रेड और इंग्लिश लिए हो तो फिर इंग्लिश का will be three hundred. Okay, ये क्या कैलकुलेशन आ गया। हाँ, अभी टोटल अगर हम करेंगे four fifty plus four fifty plus four fifty plus three hundred plus three hundred, कितना आ रहा है कैलकुलेशन? नाइनटीन फिफ्टी। बट आपका इक्कीस सौ आ रहा है, मीन्स आपका प्रैक्टिकल ज़्यादा है, कुछ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट ज़्यादा है, तो आपका शायद मैथमेटिक्स नहीं होगा, उसके जगह पे कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट होगा, तो इसके जगह पे वन फिफ्टी आपका एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा, प्लस वन फिफ्टी कर लो, मैथमेटिक्स नहीं है आपका, सपोज कंप्यूटर साइंस है, ठीक है, इसके जगह पे कंप्यूटर साइंस है, तो कितना आ रहा है थ्री हंड्रेड प्लस वन फिफ्टी, उधर फोर फिफ्टी हो जाएगा, ये वाला फोर फिफ्टी, तो वन मोर फोर फिफ्टी, मैं इसको हटा देता हूँ, ये एक second, so here I will write it as four fifty. अब कितना हो रहा है टोटल? अब हो रहा है इक्कीस सौ। So you have four practical subject, one theory subject जिसमें कोई प्रैक्टिकल नहीं है, और फिर इक्कीस सौ आपका टोटल आ रहा है, इसीलिए इक्कीस सौ आ रहा है, वरना नाइनटीन फिफ्टी भी आ रहा है, किसी किसी का चौबीस सौ भी आ रहा है, जिन लोगों का छः सब्जेक्ट है। अब छः सब्जेक्ट में क्या क्या हो सकता है? छः में आपका पीसीएमबी और फिजिकल एजुकेशन, पीएचई या पीएच, फिर इंग्लिश, ठीक है, ये सारे सब्जेक्ट हैं। अब फिजिकल एजुकेशन जो है वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो उसमें 450 लेता है, तो 450 कितने बार लेगा? वन टू थ्री फोर, तो four times of 450 is how much? It is 1800। Mathematics और इंग्लिश 300 प्लस 300 will be 600। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना होगा? ये एडिशन होता है क्या ऐसे? 1800 प्लस 600। अब बताओ।
2400, है ना। सो 2400 is the total fees, ऐसे भी पे करना पड़ रहा है स्टूडेंट्स को। तो ये कैलकुलेशन आपको समझना पड़ेगा कि फीस आपको प्रैक्टिकल वाला ले रहा है सीबीएसई, बट उसका रीज़न क्या है। लाइक रीजन अगर आप पूछोगे why, why CBSE takes your practical fees, उसका मेन रीज़न ये है कि दो हज़ार बीस, 2020 से पहले जो लोग थे, अभी वो अपडेट हो गया 2021 हो जाएगा। 2021 से पहले जो लोग थे उनको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देना पड़ेगा। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम क्लैरिटी वीडियो एक आने वाला है जल्द ही, बट जो लोग का 2021 से पहले था एग्ज़ाम उनको प्रैक्टिकल देना पड़ेगा। बट अगर आप 2022 से हो, 23 से हो, 24 से हो, आप सभी का कैरी फॉरवर्ड होगा। क्या होगा? Carry forward. तो आपका मार्क्स कैरी फॉरवर्ड करने के लिए CBSE takes the 150 rupees registration fees, that's it. आपको प्रैक्टिकल बिल्कुल नहीं देना, कोई भी रिकॉर्ड नहीं लिखना, कुछ भी नहीं लिखना। जितना प्रैक्टिकल मार्क्स आपको मिला था एग्जैक्टली वही चीज़ कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। आपको अलग से कोई भी प्रैक्टिकल देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बट अगर आप 2021 या इस-, उससे पहले एग्ज़ाम दिए हो तो फिर आपको प्रैक्टिकल फिर से देना पड़ेगा, रिकॉर्ड्स भी बनाने पड़ेंगे और जो एग्ज़ाम सेंटर होता है वहाँ पे आपके स्कूल में जाके एग्ज़ाम देना। जो आपका स्कूल था वो नहीं, जो आपका आएगा नया स्कूल जहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर उसी स्कूल में होता है। एडमिट कार्ड आने के बाद वो सारा अरेंजमेंट होता है और एग्ज़ाम से पहले ही प्रैक्टिकल हो जाता है सब कुछ। दैट इज़ द क्लैरिटी जो मैं आप सभी को देना चाह रहा था। ये फीस स्ट्रक्चर है फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए, नेपाल एंड अदर कंट्रीज के लिए you know the fees, so accordingly you can pay it. Okay, अब शायद कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कितना क्या रुपीस लगना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये सभी डिटेल्स को लेके, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया सब कुछ। ओके, सो आई होप आपका वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.